24 मार्च होलिका दहन। इस दिन होली की अग्नि में चुपचाप ये एक चीज डालकर होलिका की परिक्रमा करें और बोलें ये एक मंत्र। यकीन मानिए पूरे साल घर में अन्न और धन की कमी नहीं होगी। अतः पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक ध्यान से अवश्य देखें। दोस्तों, होलिका दहन का पर्व संपूर्ण भारत में बड़े ही धूमधाम से मनाया जाता है। होलिका दहन के दिन संध्या काल में एक पवित्र अग्नि जलाकर उसकी पूजा की जाती है। होलिका दहन का पर्व बुराई पर अच्छाई की जीत के तौर पर मनाया जाता है। शास्त्रों की माने तो होली के पश्चात ही सभी शुभ कार्यों की शुरुआत होती है, क्योंकि होली से पहले के आठ दिनों को होलाष्टक कहा जाता है और इस दौरान किसी भी प्रकार के मांगलिक कार्य नहीं किए जाते, जैसे गृह प्रवेश, विवाह, सगाई, मुंडन आदि कार्य होलाष्टक के दौरान निषेध माने गए हैं। होलिका दहन का पर्व आध्यात्मिक और तांत्रिक क्रियाओं के लिए महत्वपूर्ण माना जाता है। इस दिन कई तंत्र मंत्र से संबंधित उपाय भी किए जाते हैं। इसके आध्यात्मिक महत्व को देखते हुए शास्त्रों में कुछ ऐसे कार्यों के बारे में भी बताया गया है जो इस दिन करने से पूरे साल घर में अन्न और धन की कमी नहीं होती। अगर आपके जीवन में परेशानी चल रही है, आर्थिक स्थिति खराब है, धन का नाश हो रहा है, गरीबी से दुखी हैं, रिश्ते टूटने लगे हैं, तो आप इस दिन कुछ विशेष उपाय अवश्य करें। सबसे महत्वपूर्ण उपाय तो आप होलिका दहन के समय कर सकते हैं। होलिका की अग्नि में कुछ चीजें डालकर होलिका की परिक्रमा करते हुए एक मंत्र का उच्चारण करने मात्र से संकटों से मुक्ति मिलती है। दोस्तों, होलिका दहन हर वर्ष फाल्गुन मास की पूर्णिमा तिथि को भद्रा से रहित प्रदोष काल में किया जाता है। इस बार होलिका दहन का पर्व 24 मार्च को बनाया जाएगा। आइए अब जानते हैं कि होलिका दहन के दिन कौन से महत्वपूर्ण उपाय करने चाहिए, जिन उपायों को करने से जीवन में विशेष धन प्राप्ति के योग बनेंगे और दरिद्रता का नाश होगा। दोस्तों, घर में शांति बनाए रखने के लिए एक मिट्टी के बर्तन में 11 लाल साबुत मिर्च रखकर उसे पूरे घर में घुमाएं और फिर उसे होलिका की अग्नि में डाल दें और भगवान नरसिंह से हाथ जोड़कर घर में सुख शांति की प्रार्थना करें। ऐसा करने से आपके घर के अंदर की संपूर्ण नकारात्मक शक्ति नष्ट होती है और घर में सुख शांति बनी रहती है। माता लक्ष्मी की कृपा पाने के लिए आप होलिका दहन के दिन एक छोटा सा उपाय कर सकते हैं। होलिका दहन के दिन आप एक चुटकी सिंदूर बिना किसी को बताए चुपके से होलिका की जलती हुई अग्नि में डाल दें और फिर इस मंत्र का उच्चारण करें। मंत्र इस प्रकार है: श्री महालक्ष्म्यै च विद्महे विष्णुपत्न्यै च धीमहि तन्नो लक्ष्मी प्रचोदयात्। इस मंत्र के उच्चारण मात्र से मां लक्ष्मी आप पर प्रसन्न हो जाती है और इससे आपकी दरिद्रता भी दूर होती है। होलिका दहन में नारियल अर्पित करने का बड़ा ही महत्व है।
होलिका की धधकती अग्नि में नारियल चढ़ाने से व्यापार और नौकरी से संबंधित सभी समस्याएं समाप्त हो जाती हैं। होलिका पूजन के समय होलिका में जौ अर्पित करने से घर में सुख शांति बनी रहती है। होलिका दहन के दिन होलिका की अग्नि में एक बताशा, गाय के घी में डूबी हुई दो साबुत लौंग और एक नागर पान अर्पित करना चाहिए। इससे धन संबंधित समस्याएं दूर होती हैं। होलिका दहन की अग्नि के पास सरसों के तेल का दीपक जलाने से भगवान नरसिंह का क्रोध शांत होता है और वे प्रसन्न होते हैं। इससे आपकी मनोकामनाएं निश्चित ही पूर्ण होती हैं। होली की रात्रि में अगर भगवान नरसिंह की तस्वीर के सामने एक सरसों के तेल का चौमुखी दीपक जलाकर नरसिंह कवच का पाठ किया जाए तो जीवन में चल रही तमाम समस्याओं से सुरक्षा मिलती है। घर के मुख्य द्वार पर लटकी हुई पुरानी नींबू मिर्च को निकालकर होली की अग्नि में डालने और फिर दूसरे दिन सुबह नया नींबू और मिर्च मुख्य द्वार पर लगाने से घर के अंदर सुख और समृद्धि का वास होता है। नींबू और मिर्च का संबंध दरिद्रता यानी कि अलक्ष्मी से है, अतः इन्हें अग्नि में जलाने से घर की नकारात्मक ऊर्जा समाप्त होती है और मां लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। खासकर होलिका दहन के दिन विशेष मंत्रों का भी उच्चारण करना चाहिए। होलिका दहन के दिन आप होली की परिक्रमा अवश्य करें और परिक्रमा करते समय इस मंत्र का उच्चारण भी जरूर करें। ऐसा करने से आपकी हर मनोकामना पूर्ण होती है। मंत्र है ओम नरसिंहाय नमः। यह मंत्र छोटा है लेकिन अत्यंत शक्तिशाली है। इस मंत्र का उच्चारण करते हुए आप होली की परिक्रमा करें और अपने सभी पापों को होलिका की अग्नि में समर्पित कर दें। इससे आपका मन पवित्र होगा और भगवान नरसिंह की कृपा से आपके सभी पाप नष्ट हो जाएंगे। अगर आपके द्वारा कोई गलत कार्य हुए हैं तो उसके लिए आप भगवान नरसिंह से क्षमा मांगते हुए होलिका की परिक्रमा करें। भगवान आपको अवश्य ही क्षमा कर देंगे। तो दोस्तों, आप सभी को होली की हार्दिक शुभकामनाएं। मां लक्ष्मी की कृपा सदैव आप पर बनी रहे, इसी कामना के साथ धन्यवाद।